हेलो एवरिवन एक वरी फेर तो ताड़ा मेरे यूड्यूब चैनल ते स्वागत है एस वीडियो देवेच आपा पीएस्टेट दी एमसी क्यू जो आए या जो कोस्चन हा ओना दे आंसर डिसकस करांगे और एस वीडियो देवेच आपा पंजाबी लेंगवेज जो है पंजा जरूर दसना और वीडियो नो लाइक और शेयर जरूर कर देना सो शुरू कर देना सबतों पहलना जो है एक कविता है डंकल डंका वज्या जुडिया कोलसंसार वाली कविता है और एस दे कोश्चन देख लेने है की है 31 नंबर कोश्चन है कभी उनसार विशव पेंड़ दी सेवजना लेग केडा कारक जिन्मेवार नहीं है और एस देख दिया समस्यावा दा मतवीन होना दी विशव दे सारे लोकां दा सांज परिवार बनना 31 नंबर दा आंसर की है C देश दिया समस्यावा दा मतवीन होना अग यह बत्ती नंबर जोक के विशव पेंड़ दे संकलप देस बांद वेचे हेड लिख्यां विचो केडा वाक दुरूस्त है A जोक का विशव पेंड़ सांजी वालता दारित है B विशव पेंड़ संचार साधना दारित वपारक दाना बना है C विशव पेंड़ वेच साब लोका नू बराबर समझे जाना है D विशव पेंड़ एक परिवार दे वांग है सो बत्ती नमबर दा अंसर की है ओप्शन B विशव पेंट संचार साधना ते अदारित वपारक ताना बना है अगे है तेती नमबर कवी अनुसार जोके विशव पेंट दे की अदारहन एया बिर्द दी पैज निमन दी सार भी या लाब लोब ते गरब सो तेती नमबर दा अंसर की है एया विशव पेंट एक अबासी वर्चूल हकीकत है अगे है पैंटी नमबर वसुदेव कटुम्बकम दे फलसफे दे अनुसार विशव दी की विशेशता है ऑप्शन एया मनुक्खी सांजी वालता ते अदारहीत है बी है लोक दर्म्यान परिवार वर्गी सांज ते अदारहीत है C है नेहू मोह अते प्यारते अदारहीत है D है वो प्रोक्त सारियां विशेशता महान So basically जो वसुदेव कुटम्ब कम हुंदा है ओ गल कर दा है कि सारा जो विशव है ओ एक परिवार है So एक परिवार दे विचे सारी ही विशेशता महान दियाने उप्रोक्त सारीयं विशेशता महां कीने यह दा राइट आंसर है अगे है शत्ति नमबर हेट लिखें विचे शोद शबद चुनो D वाला ओप्शन जो है दोद लिखे है ओ सही है अगे है सैंति नमबर किरिया विशेशन चुनो पिंदा है तेज तूरो जाना है आओ जी So एस दे विचे जो है सैंति दा B है तेज तूरो जो है ओ इस दा किरिया विशेशन है अठति है हेट लिखे शबदां वेच ताकत दा विशेशन चुनो ताकत दा विशेशन जो है ओ है ताकतवार A is the right answer है अगे है उन ताली नमबर पेंड़ दे चुफेरे दी सड़कनू की केंदे है सुचाली दा अंसर है C अखान पूरी करो एक क्रेला दूज्जा निहम चड़ेया D is the right answer है अगे है ब्याली नमबर काश मेरे कोल बंगला हुंदा केडी किस्म दा विस्मिक है एक यह जो है इच्छा कार रहे है कि मेरे कोल बंगला हुंदा काश अगे लगया ना तो काश दा मतलब है इच्छा किती जाना अगे है 43 मैं शबद दा बहुवचन चुनो मैं शबद दा बहुवचन हुंदा है S.E. ठीक है अगे है 44 अदीन योजक किन्नी तरह दे हुंदे है इच्छा किन्ना को सेख गया है उसनों वैल्यूइशन केंदे है ओके अगे चल दे है 40 नंबर है मुलांकन ते प्रिख्या वेच कोई अंतर नहीं मुलांकन ते प्रिख्या तो दे रहे आपक ते विशाल है C है प्रिख्या विच्चे ही मुलांकन उन्दा है D है वड़े बच्चेया दा मुलांकन ते शोटे बच्चेया ती प्रिख्या हुंदी है So is the right answer है B मुलांकन ते प्रिख्या दे विच्च किया है जो इवेल्यूइशन है ओ ज्यादा व्यापक है exam तो ठीक है B is the right answer है अग्गे है संताली नंबर वर्ना हेट बिंदी वाले वर्ना दी गिंती दस लो So is the right answer है ससे प्रिख्या बिंदी वाले जो है O और लल्ले प्रिख्या बिंदी तक की है 6 वर्न बंदे है अग्गे चल दे है गुर्मखी दे लगाखार चुनो गुर्मखी दे वेच तेन लगाखार ने बिंदी टिप्पी यते अधग A is the right answer है और अग्गे है 49 A विचार केस ने केस विद्वान ने दित्ता की हर एक हर बच्चे विच एक पाशा ग्रियान उपकर्न मजूद हुनदा है So is the right answer की है Chomsky A is the right answer है अग्गे है बच्चा पाशा दे वाच्चन सिखन समय सबतो पहला की सिखदा है ओ उच्ची पाठ सिखदा है की हुनदा है कि छोटे बच्चे नूँ आप जदो क्लास दे विच पढ़ोना शुरू करोंदे यहां ता बच्चा की है उच्ची बोलदा है ठीक है उच्ची पाठ द्वारा की है सबतो पहला बच्चा सिखदा अग्गे है प्राथमिक पद्दर ते तुसी केस तरह दा बाल साहित जोगा है उची समझोगे एक कोस्चन MCQ सीरीज दे विच भी आया है सी अजे या साहित जेस स्वेच शब्दा ते कट नावानू दुराया गया होवे ठीक है वारवार रपीट किता गया होवे जिननने MCQ सीरीज लई सी ओनना नूँ पता है कि ये जो है कोस्चन नोँ दे विच सी वो वन्जा है पंजाबी पाशा नूँ केडी पाशा मन्या यांदा है पंजाबी पाशा जो है एक खेतरी पाशा एक रीजन नल पाशा है जो मतलब एक खेतर दे वेच्च बोली यां दिया ठीक है पंजाद आंसर है ए ओ स्वरी 52 दा आंसर है ए अग्गे है एक पैर है जिन्द आंसर जो है देने हैं तरवंजा तो लेके 60 तक पैरा जो है सिनमे दे उपर है सिनमे वेच अंग्रेज जी मूर्ता इननी शेती चल दियां ए पूरा पैर है सो अपा डाइरेक्ट कोश्चन देख देयां तरवंजा नंबर है हिंदोस्तानी फिल्मा वेच गल्ला के होजिया हुन दियाने सो अकोडिंग तो पैरा जो है इस दे आंसर देने सी इन दे विच लिखे आया है अकबार जा किताब दी सारी लिखत कौन पढ़दा है सो इस दा राइट आंसर है सी होली सोच वाला पढ़दा है चरवंजा नंबर दा आंसर है अग्गे है केड़ा आदमी किसे पैरे नूँ शुरू विच ही तार जानदा है इस दा राइट आंसर है उप्शन A चंगा पढ़े आदमी अग्गे है पढ़न दी जांच नूँ वर्तमान समय विच की आख्य यानदा है सो अकोडिंग तो पैरा जो जानदा है उप्शन S यानदा है अग्गे है चंगे पढ़न वाले की कर देने अकोडिंग तो पैरा जानदा है सब कोज नहीं पढ़े अग्गे है अठवणजा वर्तमान समय विच पढ़न दे खेत्र विच वढड़ा हुनर की है अठवंजवे नमबर दा अंसर है option D शाड़ शाड़ के पढ़ना अग्गे है 59 हेट लिखे हैं विचो विशेशन केडा है सो इना विचो विशेशन जोगा हो चंगा पढ़े है अग्गे है साथ नमबर वो प्रोक्त पैरे दा केडा सिरलेख जादा टुकमा है सो एपैरे दा केडा जो हा सिरलेख होएगा वो एचंगा पढ़न वाली सो एस अठ वीकत्ति तो लाएके ती कोश्यन सी ती दे विचो ताड़े किन्ने से हुए या वो कमेंट बोक्स देवेच जरूर कमेंट करके दसना और वीडियो नू लाइक और शेर जरूर कर देना अगर चैनल नू सस्क्राइब नहीं किता ता जरूर कर देओ सो मिल देयां नेक्स्ट वीडियो देवेच जो बाकी दो टॉपिक रह गया एक रह गया इंग्लिश रह गया और एक रह गया EBS सो होना दे अंसर की वी लाएके आन देया सो थैंक यू सो मच